हेलो, कैसे हो सब लोग? आई होप सब लोग अच्छे होंगे। मैं आपका अपना nitish shakya, बने रहिए हमारे यूट्यूब चैनल के साथ। एक सच्चाई जो सबको है बतानी, उसी के माध्यम से आज एक हम बहुत गंभीर विषय पर बात करने वाले हैं, जिस विषय पर कोई बात ही नहीं करना चाहता है। ना आप करना चाहते हो, ना हम करना चाहते हैं, ना हमारी सरकार करना चाहती है। हमें इस विषय पर बात करनी पड़ेगी, हमें समझना पड़ेगा। हाँ, मैं किसान भाइयों के ऊपर बात कर रहा हूँ। आज भारत में किसानों की हालत किसी से भी नहीं छुपी हुई है। बहुत ही बुरी स्थिति में अपना जीवन यापन कर रहे हैं हमारे किसान भाई, और आए दिन आत्महत्या करने को वो मजबूर हैं। और जब उन्हें खुद के कर्ज का बोझ बर्दाश्त नहीं होता है तो उन्हें आत्महत्या करना पड़ता है। हमें समझना पड़ेगा। ये है आज के किसान के हाल। क्या आपने कभी जानने की कोशिश की है कि वो क्यों आत्महत्या कर रहे हैं? हाँ, हमें, हम सबको एक साथ आना पड़ेगा। अगर ऐसा ही चलता रहा तो एक दिन हम और आप और भारत के सभी लोग किसान को लेकर चिंता ज़रूर करेंगे। और वह दिन वह दिन होगा जब हमारे पास पैसा होगा, हम सबके पास पैसा होगा, बस खाने को भोजन नहीं होगा। किसान जब अपनी किसानी करना छोड़ देगा तो देश में भूखमरी आ जाएगी। तब लोगों को समझ में आएगा कि किसान की वैल्यू क्या है। हमें अभी समझना पड़ेगा कि किसान किस तरह से अपना जीवन जी रहे हैं, उनके जीवन में जो परेशानी है, उन जीवन, उन, उनके जीवन का जो संघर्ष है, उन सब के लिए हमें बोलना पड़ेगा। सरकार के पक्ष अपनी राय रखनी पड़ेगी, उन्हें भी एक समाधान चाहिए। आज भारत में लगभग कृषि पर साठ परसेंट लोग डिपेंडेंट हैं और आज़ादी से लेकर अब तक काफ़ी समय हो चुका है, पर किसानों की समस्याएँ किसी ने भी सुलझाने की नहीं सोची है। राजनीतिक पार्टियाँ उस चीज़ का फ़ायदा उठाती हैं और किसानों की समस्या दूर करने की कोशिश नहीं करती हैं। किसान की खेती एक जुए की तरह है। अगर उसने खेत में अनाज बोया है तो उसे खुद ही नहीं पता वो अनाज पकेगा अच्छे से, अगर पक भी गया अच्छे से तो वो बिकेगा भी कि नहीं बिकेगा। क्या आपने कभी सोचा है? किसान अपनी किसानी करता है, वो गरीब रह जाता है। लोग नौकरी करते हैं और व्यापार करते हैं, अमीर बन जाते हैं। तो किसान गरीब क्यों रह जाता है? हमें समझना पड़ेगा, हमें सोचना पड़ेगा। हम आठ घंटे की जॉब करते हैं, किसान का कोई फिक्स टाइम नहीं होता, वो किसी भी समय, उसे किसी भी समय मेहनत करनी पड़ती है। वह बहुत कठोर परिश्रम करता है, अपने खुद के साथ करता है, अपने परिवार के साथ करता है और किसी भी समय करता है। फिर भी वह अपने परिवार के सदस्यों का जीवन बहुत ही मुश्किल से चला पाता है। अपने बाल बच्चों का पेट भरने में उसे काफ़ी मेहनत करनी पड़ती है। वह हमारे लिए फल भी उगाता है, हमारे लिए सब्जियाँ भी उगाता है और हमारे लिए अनाज भी उगाता है और वह पशुपालन भी करता है, यानी कि हमें सारी चीज़ें वह प्रोवाइड करता है। तो हमें क्यों नहीं समझ रहे हैं, हम क्यों नहीं समझ रहे हैं? फिर भी किसान की आर्थिक स्थिति इतनी बुरी क्यों है? आज हम सबको बोलना पड़ेगा कि या क्या ऐसा है जो किसान भाई इतनी मेहनत करने के बावजूद भी आत्महत्याएं कर रहे हैं। आज भी उनके पास बरसों पुराने साधन हैं, आज भी बहुत पुरानी स्तर की तरह वो अपना जीवन यापन कर रहे हैं। आज हम टू जी से लेकर फाइव जी के ज़माने तक आ चुके हैं, तो हम क्यों नहीं समझ रहे हैं? हम सबको बोलना पड़ेगा, आपको भी बोलना पड़ेगा। प्लीज़ किसान भाइयों के बारे में थोड़ा सा बोलिए।
अपनी बात रखिए सरकार तक। हम सब के बारे में इकट्ठा हो जाते हैं कि हम किसान भाई के लिए नहीं इकट्ठा हो सकते। हमें होना पड़ेगा, हाँ होना पड़ेगा, क्योंकि ये हमारे अन्नदाता हैं। और आज जिसे हम अन्नदाता कहते हैं, उसकी हालत आप देख लीजिए, उसके खुद के खाने को उसके लाले हैं। तो आज हम सबको इस चीज़ के विषय में सोचना पड़ेगा। और जब किसान आत्महत्याएँ देश में जब ज़्यादा होने लगती हैं तो राजनीतिक पार्टियाँ आती हैं, उस चीज़ का फ़ायदा उठाती हैं, उन्हें एक कर्ज माफ़ी का एक लॉलीपॉप पकड़ा देती हैं, जिसके सहारे वो उनसे वोट ले लेती हैं। हालांकि कुछ समय के लिए किसानों को इस चीज़ का सहारा मिलता है, फिर किसानों की वही समस्याएं उभरने लगती हैं। तो हमें इस चीज़ के लिए आना पड़ेगा, बोलना पड़ेगा। आपने कभी सोचा है कि कोई भी कंपनी अपना प्रोडक्ट बनाती है तो उस चीज़ के पैसे वो खुद डिसाइड करती है कि हमें इस चीज़ का पैसा इतना रखना पड़ेगा। किसान अपनी फसल के कभी भी पैसे खुद नहीं लगा सकता है। तो हमारे अन्नदाता हमें भोजन प्राप्त कराते हैं, क्या हम उनके लिए दो शब्द नहीं बोल सकते? हमें बोलना पड़ेगा, हाँ आपको भी बोलना पड़ेगा। तो हमें इन चीज़ के लिए बोलना पड़ेगा कि हाँ किसान भाइयों का भी जीवन अच्छा हो, उनका भी विकास हो, वो भी एक नए तरीके से खेती करें, उनके भी बच्चे अच्छे से पढ़ें। तो हम सबको इस चीज़ के लिए आना पड़ेगा। अब आप मोदी सरकार को ही ले लीजिए। मोदी सरकार ने 2022 तक किसानों की इनकम दोगुनी करने को कहा है। अब देखते हैं क्या मोदी सरकार हमारे किसान भाइयों की 2022 तक इनकम दोगुनी करेगी। हाँ देखते हैं। और किसान भाइयों को काफ़ी अपेक्षाएं भी हैं इस मोदी सरकार से कि हाँ हमारी 2022 तक इनकम दोगुनी करेगी। तो इसके प्रश्न इस, इसके विषय में आप लोग भी बताइए, क्या मोदी सरकार किसान भाइयों की इनकम दोगुनी करने वाली है? तो इस विषय पर हम सबको सोचना पड़ेगा। अभी आप देखिए देश में कोरोना चल रहा है, हर कोई अपनी चीज़ के रेट बढ़ाकर बता रहा है, पर किसान वही पुराने रेटों में अपनी चीज़ें बेच रहा है, वही पुराने रेटों में अपनी सब्जियां बेच रहा है, वही पुराने रेट में अपना दूध बेच रहा है। आप एक चीज़ जान लीजिए, आप दुनिया में कहीं भी रहें ना, आप कितने भी अमीर क्यों ना बन जाएं, पर आपको एक इंसान की हमेशा ज़रूरत पड़ेगी, एक किसान भाई की ज़रूरत हमेशा पड़ेगी, एक अन्नदाता की हमेशा ज़रूरत पड़ेगी। क्योंकि अगर आपको दिन में सुबह लंच और डिनर, और सॉरी सुबह का ब्रेकफास्ट और दोपहर का लंच और शाम का डिनर, जो तीनों टाइम अगर आपको खाना प्राप्त होता है ना, तो उसमें आप कहीं ना कहीं आप किसान भाई को धन्यवाद बोलिए। आपके पास क्यों ना कितना भी पैसा हो, आप बिना भोजन के ज़िंदा नहीं रह सकते हैं। तो आप समझिए हमारे लिए एक स्वयं भगवान की तरह हमारा किसान भाई। तो क्यों हम हम आप उसको इतनी प्रॉब्लम में देख सकते हैं? नहीं देख सकते हैं। आज आपको भी बोलना पड़ेगा, हमें भी बोलना पड़ेगा, इन किसान भाइयों के लिए बोलना पड़ेगा। हम सब अपनी अपनी राय रखें। अगर हमारा वीडियो आपको सही लगता है तो इसे शेयर करें, अधिक से अधिक लोगों तक पहुँचे, जिससे सरकार इस विषय में सोचे क्यों किसान भाई आत्महत्याएं कर रहे हैं, क्यों वो अपना बुरी तरह जीवन यापन कर रहे हैं, क्यों वह गरीब है, क्यों वह अशिक्षित है। आज़ादी के इतने समय के बाद भी वह गरीब और अशिक्षित रह गया। तो हम सबको एक साथ आना पड़ेगा और किसान भाइयों के लिए बोलना पड़ेगा। मेरी आप सब लोगों से हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ किसान भाइयों के हित में बोलिए। अगर आपको ये मेरा मैसेज अच्छा लगता है तो लोगों तक शेयर कीजिए, मेरी वीडियो लाइक कीजिए और लोगों तक शेयर करिए, जिससे हम किसान भाइयों के बारे में सरकार सोचे, लोग सोचें और किसान भाई भी अपनी तरक्की करें।